Welcome our YouTube channel GS with Ashu. दोस्तों, साइंस का सेट नंबर तेरह लगाते हैं, जिसमें फिफ्टी क्वेश्चन शामिल किया गया है, जो आपके टारगेट मैगजीन से ली गई है। जो लोग रेलवे की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए सारे क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन से। चालक की विद्युत प्रतिरोधकता की इकाई क्या है? तो दोस्तों, चालक की विद्युत प्रतिरोधकता की इकाई है ओम। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश वर्ष है। तो प्रकाश वर्ष है वह दूरी जो प्रकाश एक वर्ष में तय करता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, छः फीट लंबे व्यक्ति की ऊंचाई नैनोमीटर में कैसे व्यक्त की जाएगी? लगभग में आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक सौ तिरासी इंटू दस पर पावर सात नैनोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चार, तेल का एक बैरल निम्न में से लगभग कितना होता है? तो दोस्तों, तेल का एक बैरल एक सौ उनसठ लीटर के बराबर होता है। ऑप्शन बी हो जाएगा right. Next question, question number five, एक माइक्रोन बराबर है। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक बटा एक हज़ार मिलीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पास्कल इकाई है। तो दोस्तों, पास्कल इकाई होती है दाब की। ऑप्शन बी होगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, पार्सेक किसका मात्रक है? तो दोस्तों, पार्सेक मात्रक होती है दूरी का। ऑप्शन ए होगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आठ को, प्रकाश वर्ष इकाई है। तो दोस्तों, प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई होती है। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, एक पार्सेक तारों संबंधी दूरियां मापने का मात्रक है, यह किसके बराबर है? तो दोस्तों, यह बराबर है तीन पॉइंट छब्बीस प्रकाश वर्ष के बराबर। ऑप्शन बी हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, कार्य का मात्रक है। तो दोस्तों, कार्य का मात्रक जूल होता है। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ग्यारह को, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। तो दोस्तों, त्वरण का मात्रक हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ए का चार हो जाएगा, और बल का हो जाएगा दोस्तों न्यूटन, कार्य का हो जाएगा दोस्तों जूल, और आवेग का हो जाएगा दोस्तों न्यूटन सेकेंड, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बारह को, शक्ति का मात्रक है। तो दोस्तों शक्ति का मात्रक वाट होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? पहला है डेसिबल ध्वनि की प्रबलता की इकाई है, यह दोस्तों सही दिया गया है। अश्व शक्ति शक्ति की इकाई है, यह भी सही दिया गया है दोस्तों। और ऑप्शन सी है समुद्री मील नौ संचालन में दूरी की इकाई है, यह भी दोस्तों सही दिया गया है। और लास्ट है सेल्सियस उष्मा की इकाई है, दोस्तों यही ऑप्शन गलत दिया गया है, उष्मा की इकाई जूल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चौदह को, एक हॉर्स पावर में कितने वाट होते हैं? तो दोस्तों एक हॉर्स पावर में सात सौ छियालीस वाट होते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पंद्रह को, एक किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर दाब समतुल है। तो दोस्तों एक किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर दाब समतुल है एक बार के, ऑप्शन बी हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। तो दोस्तों ए का मिलान चार से हो जाएगा, शक्ति की मात्रक वाट होती है, और बी का मिलान तीन से हो जाएगा, समुद्री जहाज की गति की इकाई नॉट होती है, और सी का मिलान दो से हो जाएगा, नौ संचालन की इकाई नॉटिकल मील होती है, और लास्ट डी का मिलान वन से हो जाएगा, उष्मा का कैलोरी से। इस प्रकार ऑप्शन सी हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सत्रह को, सूची एक को सूची दो से आपको मिलाना है। एक तरफ दिया गया है दोस्तों मात्रक और दूसरे तरफ दिया गया है दोस्तों इकाई। तो दोस्तों ए का मिलान वन से हो जाएगा, उच्च वेग की इकाई मैक होती है, और दोस्तों बी का हो जाएगा दो से, तरंगदैर्ध्य का मात्रक एंगस्ट्रम होता है, और सी का दोस्तों हो जाएगा तीन से, यानी कि दाब की इकाई पास्कल होती है, और लास्ट डी का चार से, यानी कि ऊर्जा की इकाई जूल होती है। इस प्रकार दोस्तों ऑप्शन सी हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, एक पिकोग्राम बराबर होता है। तो दोस्तों एक पिकोग्राम बराबर होता है दस पर पावर माइनस बारह ग्राम के, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, एक किलोमीटर दूरी का तात्पर्य है। तो दोस्तों एक किलोमीटर दूरी का तात्पर्य है एक हज़ार मीटर से, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, बल का मात्रक है। तो दोस्तों बल का मात्रक न्यूटन होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, लंबाई की न्यूनतम इकाई है। तो दोस्तों लंबाई की न्यूनतम इकाई है फर्मी मीटर, ऑप्शन डी हो जाएगा राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बाईस को विल्हेम रॉन्टजन ने आविष्कार किया था। तो दोस्तों विल्हेम रॉन्टजन ने आविष्कार किया था एक्सरे मशीन का। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों डॉब्सन इकाई का प्रयोग ओजोन परत की मोटाई मापने में किया जाता है। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चौबीस को सूची एक का मिलान सूची दो से आपको करना है। तो दोस्तों ए का मिलान दो से हो जाएगा, रेडियम की खोज मैडम क्यूरी ने की थी। बी का मिलान एक से हो जाएगा, पेनिसिलिन की खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। और सी का मिलान चार से हो जाएगा, एक्सरे की खोज डब्ल्यू के रॉन्टजन ने की थी। और लास्ट डी का मिलान तीन से हो जाएगा, यानी कि चेचक टीका की खोज एडवर्ड जेनर ने की थी। इस प्रकार दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, पायरोमीटर निम्नांकित के मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, उच्च तापमान। पायरोमीटर का प्रयोग उच्च तापमान मापने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर छब्बीस को, पारिस्थितिक दबाव की इकाई क्या है? तो दोस्तों पारिस्थितिक दबाव की इकाई है बार। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? तो दोस्तों मैनोमीटर के द्वारा गैसों का दाब का माप किया जाता है। इस प्रकार ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, सुमेलित कीजिए, आपको सूची एक का मिलान सूची दो से करना है। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ए का मिलान तीन से हो जाएगा, कार का मात्रक जूल होता है। और बी का मिलान हो जाएगा एक से, विद्युत धारा को हम एम्पियर में मापते हैं। और दोस्तों सी का मिलान दो से हो जाएगा वाट का सामर्थ्य से। और डी का मिलान दोस्तों चार से हो जाएगा वोल्ट का विभवांतर से। और ई का दोस्तों पाँच से हो जाएगा उष्मा का कैलोरी से। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एम्पियर मापने की इकाई है। तो दोस्तों एम्पियर मापने की इकाई है विद्युत धारा। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीस, ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र है। तो दोस्तों ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र है ऑडियोमीटर। ऑप्शन डी हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, मेगावाट बिजली को नापने की इकाई है जो उत्पादित की जाती है। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने एक्स किरणों का आविष्कार किया था?
तो दोस्तों एक्स किरणें का आविष्कार किया था रॉन्टजन ने। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों वह यंत्र का नाम है सोनार। ऑप्शन डी हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चौंतीस को, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? पहला है एनीमोमीटर वायु की चाल, यह दोस्तों सही दिया गया है। अगला है आमीटर विद्युत धारा, यह भी सही दिया गया है। तीसरा है टेकियोमीटर दावांतर, दोस्तों यही गलत दिया गया है। टेकियोमीटर एक वैज्ञानिक उपकरण है, यह वायुयानों तथा मोटर नाव की गति को मापने वाला उपकरण है। और अगला सही दिया गया है पायरोमीटर उच्च तापमान। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, चंद्रशेखर रे दूरबीन का नाम किस वैज्ञानिक के सम्मान पर रखा गया? तो दोस्तों वह वैज्ञानिक का नाम था सुब्रमण्यम चंद्रशेखर। ऑप्शन डी हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, वायुमंडल की आपेक्षिक आर्द्रता मापी जाती है। तो दोस्तों वायुमंडल की आपेक्षिक आर्द्रता मापी जाती है हाइग्रोमीटर से। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, हवा में आर्द्रता को नापने के लिए कौन सा उपकरण प्रयोग में लाते हैं? तो दोस्तों वह उपकरण का नाम है हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर का प्रयोग आर्द्रता को नापने में किया जाता है। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, वायुमंडलीय दाब को मापने में किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, सिस्मोग्राफ क्या रिकॉर्ड करता है? तो दोस्तों सिस्मोग्राफ रिकॉर्ड करता है भूचाल को। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, वायुमंडलीय दाब मापा जाता है। तो दोस्तों वायुमंडलीय दाब मापा जाता है बैरोमीटर से। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, दूध का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात किया जाता है। तो दोस्तों दूध का आपेक्षिक घनत्व लैक्टोमीटर से ज्ञात किया जाता है। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बयालीस को सूची एक का मिलान सूची दो से आपको करना है।
तो दोस्तों ए का मिलान तीन से हो जाएगा। हृदय की ध्वनि सुनने के लिए स्टेथोस्कोप का प्रयोग किया जाता है। और दोस्तों बी का मिलान चार से हो जाएगा। सिग्नोमैनोमीटर का प्रयोग रक्तचाप मापने के लिए किया जाता है। और दोस्तों सी का मिलान दो से हो जाएगा। सोने की शुद्धता का पता लगाने के लिए कैरेटोमीटर का प्रयोग किया जाता है। और लास्ट डी का मिलान एक से हो जाएगा। लक्स मीटर का प्रयोग प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए किया जाता है। इस प्रकार दोस्तों ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, रक्त दाब नापने का यंत्र का नाम क्या है? तो दोस्तों रक्त दाब नापने का यंत्र का नाम है सिग्नोमैनोमीटर। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, प्रकाश की तीव्रता नापने के लिए जिस उपकरण का उपयोग किया जाता है उसे कहते हैं। तो दोस्तों उसे कहते हैं लक्स मीटर। लक्स मीटर का प्रयोग प्रकाश की तीव्रता नापने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, रडार उपयोग में आता है। तो दोस्तों रडार उपयोग में आता है रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने में। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर छियालीस को सूची एक का मिलान सूची दो से करना है। एक तरफ दिया गया दोस्तों उपकरण यंत्र और एक तरफ दिया गया दोस्तों मापन की गई राशि। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ए का मिलान तीन से हो जाएगा आमीटर का धारा से, और बी का मिलान दोस्तों चार से हो जाएगा सापेक्ष आर्द्रता का हाइग्रोमीटर से, और दोस्तों सी का मिलान दोस्तों दो से हो जाएगा स्प्रिंग तुला भार से, और बैरोमीटर का दोस्तों हो जाएगा दाब से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस को रिएक्टर पैमाना मापने के लिए प्रयोग होता है। तो दोस्तों रिएक्टर पैमाना मापने के लिए प्रयोग होता है भूकंपीय लहरों का आयाम। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रिएक्टर पैमाना आर्द्रता, जो कि गलत दिया गया है। रिएक्टर पैमाना से दोस्तों भूकंप की तीव्रता का मापन किया जाता है।